Hello everyone, good evening to all of you. Welcome back once again lecture number 12 over the integrals. Okay, तो उसी के आगे हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, जहाँ पे हमने पिछले लेक्चर्स को लीव किया था। अगर उसी को कनेक्ट करते हुए मैं टॉपिक को आगे बढ़ाऊं तो आज हम कुछ स्टार्ट करने जा रहे हैं कि एक स्पेशल टाइप का जो कि integration का ही पार्ट है। तो स्टार्ट करते हैं, एक हेडिंग से स्टार्ट करेंगे। ओके, राइट डाउन। तो अगर मैं एक हेडिंग से स्टार्ट करूं तो इसको मैं कह सकता हूं कि इंटीग्रल, ठीक है, या integration by partial fraction. Okay, तो देखिए यहाँ पे एक नया टर्म आया है पार्शियल फ्रैक्शन, ठीक है। पार्शियल फ्रैक्शन मुझे जहाँ तक याद आ रहा है नाइन्थ टेंथ में एक चैप्टर होता है, ठीक है। बाकी तो एज ए ट्यूल you use होता है, ठीक है। अभी integration में देखें तो एज ए ट्यूल यहाँ पे यूज़ होगा, ठीक है। नाइन्थ और टेंथ में मुझे जहाँ तक थोड़ा बहुत याद आ रहा है कि वहाँ पे एक चैप्टर है पार्शियल फ्रैक्शन का, तो वहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के हम लोग पॉलिनोमियल को पार्शियल फ्रैक्शन में क्या करते हैं, रिड्यूस कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं उस टूल को बता दूंगा कि कहाँ पे किसका क्या नीड है, ठीक है। तो थोड़ा सा अगर समझने का प्रयास करें तो integration by partial fraction that means कि दो पॉलिनोमियल या न्यूमिनेटर अपॉन डिनोमिनेटर के फॉर्मेट में मुझे पॉलिनोमियल दिया रहेगा, जिसको पार्शियल फ्रैक्शन की हेल्प से हम स्प्लिट कर लेंगे मोर देन टू integration में। उसके बाद आसानी से उसको क्या कर लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं। तो थोड़ा सा लिखेंगे तो क्लियरिटी आ जाएगी, जस्ट ए लैंग्वेज, ये थियरी का पार्ट है तो थोड़ा सा लिखेंगे, बाकी तो करने से ही आएगा, ठीक है, क्लियरिटी। तो लिखते हैं ए रेशनल, ठीक है, a rational function, a rational function is defined as the ratio, as the ratio of two polynomials in the form of px upon qx, okay, capital Q कर दे रहे हैं इसको, px upon qx, where px and qx are polynomial, ठीक है, polynomials in x and qx not equal to 0, okay। तो थोड़ा सा अगर मैं इसको पढ़ने का प्रयास करूं तो हम लोगों ने रेशनल नंबर सुना होता है, आज फिर से यहाँ पे सुनने को एक नया टर्म मिल रहा है रेशनल फंक्शन। ओके, तो अगर मैं थोड़ा सा इसको आगे बढ़ाएं तो रेशनल नंबर की अगर हम बात करें तो रेशनल नंबर क्या होता था? रेशनल नंबर ये होता था कि एक नंबर जिसको मैं लिख सकता हूं p by q के फॉर्मेट में, where q not equal to zero. Okay, p और q एक इंटीजर होते हैं जो कि पॉजिटिव भी हो सकते हैं, नेगेटिव भी हो सकते हैं, और यहाँ पे q not equal to zero rational number के बारे में हम लोगों ने सुना होता है। आज यहाँ पे हमें सुनने को मिल रहा है कि रेशनल फंक्शन, ओके, क्या सुनने को मिल रहा है, rational function, just a rational number, rational function भी होगा। इसमें हम फंक्शंस को यूज करेंगे एज ए पॉलिनोमियल, ठीक है। तो a rational function is defines as the ratio of two polynomials, ठीक है, दो पॉलिनोमियल इसमें होंगे। जिस तरीके से इसमें इंटीजर्स हम लोग लेते हैं p and q, इसी तरीके से हम लोग यहाँ पे क्या लेंगे, रेशनल में पॉलिनोमियल, रेशनल फंक्शन में हम दो पॉलिनोमियल लेंगे in the form of p x upon q x. Okay, तो यहाँ पे देखिए जैसा कि मैंने लिखा भी है कि p x and q x are the polynomial in the term of x. Okay, x के टर्म में ये होगा where q x not equal to zero. जिस तरीके से रेशनल नंबर में हम ये कहते हैं कि q not equal to zero due to any number except zero, any number except zero, any number except zero upon zero, वो टेंड करता है इनफाइनाइट को, इसीलिए यहाँ पे q not equal to zero लिखा गया है और इनफाइनाइट कोई नंबर नहीं होता। ओके, होप ये क्लियर होगा कि हमें रेशनल फंक्शंस के बारे में अगर लिखना होगा तो हम क्या लिखेंगे, p x upon q x के फॉर्मेट में एक रेशनल फंक्शन होगा। ओके, थोड़ा सा अगर थियरी पोर्शन को मैं आगे बढ़ाऊं तो कुछ और बेसिक बातें हैं उसको लिख लेते हैं। अच्छा, लिखने का कोई औचित्य नहीं है, अभी मैं जब MATHEMATICS के लैंग्वेज में लिखूंगा तो क्लियर हो जाएगा कि क्वेश्चंस को कैसे प्रोसीड करना है, लेकिन जस्ट थियरी का पोर्शन है तो इसको कवर थोड़ा सा कर लेते हैं। Okay, if the degree, okay, if the degree of px is less, is less than, than the degree of qx, okay, अगर जो px है हमारा, ओके, जो हमने यहाँ पे px लिख रखा है न्यूमिनेटर में, अगर उसकी डिग्री qx से कम है, ओके, उसकी डिग्री अगर qx से क्या है, कम है, तो ये क्या होता है, प्रॉपर, प्रॉपर इसको रेशनल फंक्शन कहेंगे। Okay, then is, it is called degree of qx, then the rational function, okay, then the rational function is called proper. Okay, तो इसको मैं कौन सा रेशनल फंक्शन कहूंगा, proper. Okay, otherwise, otherwise, otherwise it is called improper. Okay, otherwise ये इम्प्रॉपर क्या कहलाएगा, रेशनल फंक्शन। ओके, समझने का प्रयास करते हैं कि जैसे कि मैंने लिखा rational function p x upon q x, okay, p x numerator में, क्यू एक्स डिनोमिनेटर में, जहां पे मैंने बता दिया कि क्यू एक्स और पी एक्स दोनों पॉलिनोमियल है in the term of x, where q x not equal to zero, जैसे कि रेशनल नंबर में p अपॉन क्यू में q not equal to zero होता है, सेम ऐसे ही। ओके, तो यहाँ पे डिग्री की बात हो रही है कि अगर पी एक्स जो न्यूमिनेटर में है पॉलिनोमियल, उसकी डिग्री अगर कम है किसके, डिनोमिनेटर के, डिनोमिनेटर के, दैट मीन्स कि क्यू एक्स के, तो ऐसे ऐसे रेशनल फंक्शन को, ऐसे रेशनल फंक्शन को मैं क्या बोलूँगा, प्रॉपर रेशनल फंक्शन है। ओके, अदरवाइज हम क्या बोलेंगे, इम्प्रॉपर रेशनल फंक्शंस। ओके, तो प्रॉपर तो है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर इम्प्रॉपर रेशनल फंक्शन होगा तो मुझे कुछ करने की जरूरत पड़ेगी। ओके, तो यहाँ पे थोड़ा सा आगे बढ़ लेते हैं, ठीक है। द इम्प्रॉपर, ठीक है, आगे लिखेंगे the improper rational, the improper rational functions can be reduced, can be reduced to the, can be reduced to the, किसमें, प्रॉपर में, can be reduced to the proper, to the proper rational, proper rational functions, okay, proper rational functions by long, by long division, okay, long division process, okay, समझते हैं, थोड़ा सा लिख लेते हैं, लॉन्ग डिवीजन प्रोसेस। दस, अगर थोड़ा सा आगे बढ़ाएँ, दस इस प्रकार, if px upon qx, okay, px upon qx is improper, okay, improper, then px upon qx equal to tx plus p1x upon qx, ठीक है, where, where tx is a polynomial, a polynomial in x and p1x upon qx is a proper rational function. Okay, समझते हैं, proper rational function. Okay, theory end हो गई, जस्ट आ, इसको लिखना था क्योंकि थियरी का पोर्शन था, लिख दिया। अभी मैं समराइज कर दूँगा एक लाइन में, समझ में आ जाएगा। ओके, तो समझने का प्रयास करते हैं, ठीक है। ओके, स्टार्ट से देखते हैं कि अगर हम लोगों ने देखा यहाँ पे रेशनल नंबर क्या होता है, p by q where q not equal to zero. इसी तरीके से क्या होगा, रेशनल फंक्शन होगा जो कि p x upon q x के फॉर्मेट में होगा। यहाँ पे पी एक्स और क्यू एक्स क्या होगा, एक पॉलिनोमियल फंक्शन होगा, वो एक्स में भी हो सकता है, वाई पे भी हो सकता है, जेड में भी, किसी भी एक अदर वेरिएबल में हो सकता है, किसी भी वेरिएबल में हो सकता है। ओके, क्यू एक्स भी यहाँ पे नॉट इक्वल टू जीरो होगा, जैसा कि मैंने बताया कि जब भी डिनोमिनेटर जीरो होगा तो वो नंबर कहाँ पे टेंड करेगा, वो फंक्शन या एक्सप्रेशन कहाँ पे टेंड करेगा, इनफाइनाइट को टेंड करेगा, और इनफाइनाइट कोई नंबर नहीं होता। ओके, तो फिर से आगे इसको देखते हैं, if the degree of p x, अगर पी एक्स एक पॉलिनोमियल है, पी एक्स की डिग्री को अगर हम लोग देखें, अगर वो बड़ी है किससे, डिनोमिनेटर that means कि क्यू एक्स से, क्यू एक्स से अगर बड़ी है, ठीक है, छोटी है, सॉरी, अगर छोटी है तो वो कैसा होगा, प्रॉपर रेशनल फंक्शन होगा। कैसा होगा, प्रॉपर रेशनल फंक्शन होगा। अदरवाइज अगर px की डिग्री बड़ी है किससे, qx से, तो उसको क्या बोलेंगे, इम्प्रॉपर रेशनल फ्रैक्शन। अच्छा, प्रॉपर रेशनल फंक्शन है तो कोई दिक्कत नहीं, उसको हम प्रोसीड करेंगे, लेकिन अगर इम्प्रॉपर है तो उसको प्रॉपर बनाएंगे। कैसे बनाएंगे, the proper, the improper rational functions can be reduced to the proper, uh, rational function. कैसे करेंगे, लॉन्ग डिवीजन प्रोसेस से। लॉन्ग डिवीजन प्रोसेस क्या है, ये छठवीं सातवीं का सिलेबस है, डिवीजन प्रोसेस, ठीक है, यानी कि एक पॉलिनोमियल को दूसरे पॉलिनोमियल से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। उसको जैसे मैंने डिवाइड कर दिया, जैसे यहाँ पे मैंने लिखा है कि if p x upon q x, ठीक है, ये हमारा क्या है, दो पॉलिनोमियल दिया है पी एक्स और क्यू एक्स, और ये कैसा है, इम्प्रॉपर है। कैसा है, इम्प्रॉपर। तो इसको प्रॉपर बनाने के लिए हम क्या करेंगे, पी एक्स को क्यू एक्स से डिवाइड करेंगे। तो जैसे डिवाइड करेंगे तो टी एक्स टाइम जाएगा, ठीक है, टी एक्स टाइम यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद जो बचेगा उसको मैं यहाँ पे लिख दूंगा p one x upon q x, okay, इसको ऐसे लिख देंगे, वेयर टी एक्स भी क्या होगा, एक पॉलिनोमियल होगा, टी एक्स भी क्या होगा, एक पॉलिनोमियल होगा। अगर फंक्शन एक्स में है तो एक्स में होगा, और जो बच गया p x upon q x, अब इसको आप अगर देखेंगे तो ये प्रॉपर रेशनल फंक्शन होगा, और प्रॉपर रेशनल फंक्शन जैसे ही हमारे पास आएगा हम क्या करेंगे, फिर से इंटीग्रेशन करना स्टार्ट कर देंगे by the partial fraction. Okay, तो ये जस्ट थियरी का पा-, पार्ट है। अगर थियरी से मैं थोड़ा सा बाहर निकलूंगा तो मुझे क्लियरिटी आ जाएगी कि किस तरीके से क्वेश्चंस को करना है। ओके, तो इसके पहले हम क्या करते हैं, टूल्स को रेडी कर लेते हैं। टूल्स को रेडी करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा कि जैसे जो स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, क्योंकि अभी यहाँ नाइन टेंथ की क्लास तो है नहीं, तो मुझे क्या करना है कि जो भी, अ, फंक्शंस हैं, जो भी रेशनल फंक्शंस है, उसके प्रॉपर पार्शियल फ्रैक्शंस को मुझे क्या करना है, आ, दो चार बार लिखना है, रिमेंबर हो जाएगा। मैं, आ, जब भी नोट्स प्रोवाइड करूंगा पीडीएफ फॉर्मेट में तो उसमें मैं उसको इंसर्ट भी कर दूंगा, और यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, बारी-बारी से इसको यहाँ पे देख भी ले रहे हैं कि किस तरीके से किसका क्या फंक्शन होता है। ओके, तो अगर मैं यहाँ पे लिखूं फॉर्म, ठीक है, फॉर्म ऑफ द रेशनल, ठीक है, रेशनल फंक्शन, और दूसरे साइड में अगर हमने लिखूं कि form of the partial fraction, okay, form of the partial fraction, ठीक है, हम क्या करने जा रहे हैं कि जो भी रेशनल नंबर आएगा हमारे सामने, जिसका इंटीग्रेशन मुझे करना रहेगा, ठीक है, जिसका इंटीग्रेशन मुझे करना रहेगा, वो कुछ इस तरीके से रहेगा कि px upon q x type का, px upon q x d x type का रहेगा, ठीक है। इसका इंटीग्रेशन मुझे करना है और इसको मुझे क्या करना रहेगा, इन दोनों पॉलिनोमियल्स को मुझे रिड्यूस करना रहेगा। किसमें, हमें रिड्यूस करके लाना रहेगा प्रॉपर पार्शियल फ्रैक्शन करके, अलग-अलग स्प्लिट करके मोर देन टू, पॉलिनोमियल्स में रिड्यूस करना रहेगा as a numerator and denominator. Okay, तो हम क्या करते हैं, थोड़ा सा इसको लिख लेते हैं कि इसकी, आ, क्या-क्या फॉर्म हो सकते हैं। तो अगर मैं पहले फॉर्म की बात करूं, ठीक है, पहले फॉर्म की, तो हमारे सामने अगर इस तरीके का कोई एक्सप्रेशन अगर लिखा है कि one upon x plus a, ठीक है, इंटू एक्स प्लस बी, ठीक है, अब इसका इंटीग्रेशन अगर मान लीजिए हमारे सामने आ जाएगा तो हम इसको नहीं कर सकते हैं, तो इसका हम क्या करेंगे, पार्शियल फ्रैक्शन, दैट मीन्स कि मोर देन टू में या टू में, ये तो टू में ही ब्रेक होगा। इसी तरीके से और भी जो एक्सप्रेशन हमारे सामने आएँगे उसको मोर देन टू में हम क्या करेंगे, कन्वर्ट कर लेंगे मोर देन टू फंक्शंस में, और इजीली क्या कर लेंगे, इंटीग्रेट कर लेंगे। तो इसको मैं लिख सकता हूँ कि a upon x plus a, ठीक है, plus b upon x plus b, okay. यानी कि अगर हमारे सामने क्वेश्चंस इस तरीके से दिया गया है कि one upon x plus a into x plus b, तो उसका पार्शियल फ्रैक्शन क्या हो जाएगा, a upon x plus a plus b upon x plus b, okay. तो इस फॉर्मेट में हम इसको स्प्लिट कर लेंगे। दैट मीन्स कि इसका अगर इंटीग्रेशन हमसे पूछा जाएगा तो हम इसका और इसका इंटीग्रेशन निकाल लेंगे, ओके। तो that means कि यहाँ से मुझे क्या ऑब्टेन करना रहेगा, ए और बी को ऑब्टेन करना रहेगा, और आसानी से ये दो इंटीग्रेशन में क्या हो जाएगा, स्प्लिट हो जाएगा, ओके। होप क्लियर होगा। इसी तरीके से अगर मैं आगे बढ़ूं, दूसरे की बात करूं, ठीक है, दूसरे की अगर हम बात करें तो वो यानी कि रेशनल फंक्शन हमारा क्या हो जाएगा कि p x plus q upon x minus a, ठीक है, into x minus b type का है, where a not equal to b, okay. अभी ये भी मैं क्लियर कर दूँगा a not equal to b क्यों होगा, ठीक है, a not equal to b अगर इस तरह का केस है, इस तरह का केस है तो इसका पार्शियल फ्रैक्शन का फॉर्मेट जो हो जाएगा वो हो जाएगा a upon x minus a, okay, plus b upon x minus b, okay. यानी कि जब भी क्वेश्चंस हमारे सामने इस तरीके से आएगा कि p x plus q upon x minus a into x minus b के फॉर्मेट में होगा, तो मैं डायरेक्ट उसको स्प्लिट कर लूँगा किसमें, a upon x minus a plus b upon x minus b. That means we need to find out a and b so that we can, uh, split, uh, this, uh, uh, rational function in the two integration format, okay. तो यहाँ से मैं कर सकता हूँ। तीसरे की अगर हम बात करें, ठीक है, तीसरा अगर हम लिखें तो वो कुछ ऐसा हो सकता है कि p x plus q upon x minus a का होल स्क्वायर, ओके। अब यहाँ पे समझ में आ जाएगा कि a not equal to b क्यों है। अगर यहाँ पे a इक्वल टू बी हो जाता तो जो मैंने ऊपर लिखा है वही तो नीचे है, ठीक है, a हो, a हो जाता तो x minus a into x minus a, that means कि x माइनस ए का होल स्क्वायर, इसीलिए यहाँ, यहाँ पे लिखा गया है a not equal to b, that means कि इससे क्या है, अलग है, इससे क्या है, अलग है। तो इसका अगर हम लोग देखें तो क्या हो जाएगा, ठीक है, अगर मैं इसके पार्शियल फ्रैक्शंस को लिखूं तो हो जाएगा a upon x minus a, ठीक है, plus b upon x minus a का होल स्क्वायर, ठीक है, x माइनस ए का होल स्क्वायर। अच्छा, ये आपको कैसे याद होगा, with the help of practice you can remember, okay, with the help of practice you can remember, okay. जैसे आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो ये आपको क्या हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से याद हो जाएगा। प्रैक्टिस करने से ही आएगा, बहुत ज़्यादा नहीं है, तीन चार फंक्शन है उसको आप याद कर सकते हैं, ठीक है, तीन चार रेशनल फंक्शंस हैं और उनके पार्शियल फ्रैक्शंस के फॉर्मेट हैं। इन फॉर्मेट से हम क्या हो जाता है, ये आसान हो जाता है। नाइन्थ या टेंथ में ये एक चैप्टर ही है कि पार्शियल फ्रैक्शन, ओके।
तो ये जो टाइप्स मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ वहाँ पे डिराइव करके दिखाया गया है और यहाँ पे डेरिवेशन की इसकी नीड नहीं है। हमारा चैप्टर है इंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन में partial fraction as a tool use हो रहा है, ना कि एज ए कॉन्सेप्ट। ओके, तो मुझे क्या करना है, बस इसके फॉर्मेट को याद रखना है कि इस तरीके से आएगा तो इसमें कन्वर्ट कर लेंगे। ओके, क्लियर है। तीसरा आ, हो गया। अगर मैं चौथे की बात करूं, ओके, चौथे की बात करूं, ओके, तो वो ये हो सकता है कि p x square plus q x plus r upon में x minus a into x minus b into x minus c. Okay, hope clear होगा। तो इस फॉर्मेट में अगर क्वेश्चन हमारे सामने आएगा तो हम उसको इस तरह से पार्शियल फ्रैक्शन में ब्रेक कर लेंगे, a upon x minus a, ठीक है, plus b upon x minus b, ठीक है, plus c upon x minus c. Okay, बिल्कुल आसान है, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है, बस आपको पेशेंस के साथ इसको थोड़ा सा दो चार बार लिखना है, याद हो जाएगा। ओके, पांचवे की अगर हम बात करें, ठीक है, तो वो कुछ ऐसा हो सकता है कि p x square plus q x plus r upon में x माइनस ए का whole square into x minus b, okay, into x minus b. इसको अगर हम लिखने का प्रयास करें तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कि a upon x minus a, okay, a upon x minus a plus b upon x minus a का क्या लिखेंगे, whole square plus c upon x minus b. Okay, clear है, बिल्कुल आसान है। और छठा और लास्ट की तरफ अगर हम लोग बढ़ें, ठीक है, छठा और लास्ट की तरफ अगर हम लोग बढ़े तो p x square plus q x plus r, ठीक है, plus r upon x minus a into x square plus b x plus c, इस फॉर्मेट में अगर क्वेश्चन आएगा तो उसको पार्शियल फॉर्मेट में मुझे रिड्यूस करना रहेगा। कैसे, a upon x minus a, ठीक है, plus b x plus c upon b x plus c upon x square plus b x plus c. और यहाँ पे थोड़ा सा एक बात लिखना है कि वेयर, ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा लिखना है कि where, where x square plus b x plus c, okay, can not be, can not be factorise further, can not be further factorise, यानी कि ये फिर से फैक्टराइज ना हो, इस तरीके से हो, ठीक है। इसकी कंडीशन क्या है कि ये फर्दर फैक्टराइज ना हो सके, इस तरीके से क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो, ओके, ठीक है, क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन हो, ओके। तो इतनी बातों का ध्यान रखना है, तो जिससे हमारा ये टॉपिक जो मैंने स्टार्ट किया है जिसका नाम है integration by the partial fraction, बिल्कुल आसान है। अभी ये थियरी का पोर्शन है, मैं जैसे ही क्वेश्चन स्टार्ट करूंगा बिल्कुल आसान लगने लगेगा, ठीक है। तो आ, देखते हैं इसी के आगे अगर हम लोग देखें तो आपको ये एज it is क्या करना है, रिमेंबर कर लेना है। रिमेंबर करने में ही भलाई है, अदरवाइज यहाँ पे डिस्कवरी करने का समय नहीं है कि आप इसको डिस्कवरी करिए। It's the part of the ninth और टेंथ, ओके, नाइन टेंथ का ये पोर्शन है, यहाँ पे नाइन टेंथ हम लोग नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो हमको सिर्फ इतना सीख लेना है कि किस फॉर्मेट में है, किसको कैसे स्प्लिट कर लेंगे जिससे हमारा काम हो जाए, ओके।
ओके, तो उम्मीद करते हैं कि याद कर लेंगे और मैं इसको अभी कंप्यूटराइज फॉर्मेट में भी आपके नोट्स में इसको डाल दूंगा, ठीक है। तो फिर से अगर मैं रिकॉल करें कि रेशनल फंक्शन अगर हमारे पास इस फॉर्मेट में होगा one upon x plus a into x plus b, तो हम उसको स्प्लिट कर लेंगे a upon x plus a plus b upon x plus b, okay. और p x plus q where a not equal to b. अच्छा, थोड़ा सा इसके ए के ए और ए बी सी के बारे में भी लिखना है। अगर मैं ए बी सी के बारे में अगर यहाँ पे लिखें तो मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ कि capital A capital B capital C are real numbers, okay. एक ऐसे नंबर है, रियल नंबर्स हैं, ठीक है। और ए बी सी भी यहाँ पे क्या है, ए बी सी भी यहाँ पे रियल नंबर्स हैं और पी क्यू आर भी यहाँ पे क्या है, रियल नंबर्स हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं थोड़ा सा ए बी सी के बारे में अगर लिखूं, A B C P Q and R are also real numbers, okay. ये भी कैसे हैं, रियल नंबर्स हैं, ठीक है। बिल्कुल आसान है, कांस्टेंट है, रियल नंबर्स हैं, जिसको नंबर लाइन पे हम लोग प्लॉट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इतना इसके बारे में हम जान लेते हैं। अब थोड़ा सा क्या करेंगे, क्वेश्चंस को जैसे ही स्टार्ट करेंगे आपको क्लियर हो जाएगा कि अभी तक ये चल क्या रहा था, कुछ माजरा समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन अब जैसे ही क्वेश्चंस मैं स्टार्ट करूंगा तो क्लियरिटी आने लगेगी। जस्ट थियरी का पोर्शन है, इसके लिए इसको लिखवाना पड़ा, अदरवाइज लिखवाने की कोई नीड नहीं है, ऐसे भी इसको प्रोसीड किया जा सकता है, ओके। तो Integration By Partial Fraction हम लोग देख रहे हैं, तो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं तो क्लियर हो जाएगा। इसको दो पार्ट में मैं ख़त्म करूंगा, जैसे आज मैं ले रहा हूं, और इसका आधा और रिमेनिंग पार्ट यानी कि जो अभी हमने यहाँ पे लिखवाया है ये छह जो फार्मूले हैं कि किस तरीके से हम इसको स्प्लिट करेंगे और इंटीग्रेशन में यूज़ करेंगे, इसी पे बारी बारी से हम क्या करेंगे, क्वेश्चंस करेंगे तो क्लियर हो जाएगा कि कैसे हमें इसको फॉलो करना है। तो आधा मैं आज करूंगा और आधा कल करूंगा, तो क्लियर हो जाएगा कि पार्शियल फ्रैक्शंस की हेल्प से किस तरीके से इंटीग्रेशन में ये मददगार साबित होता है, ओके। तो क्वेश्चंस लिखते हैं, क्लियर हो जाएगा, ओके। अभी तक ऐसा लग रहा होगा कि पता नहीं क्या चल रहा है, ये क्या लिखे जा रहे हैं, okay. Write down question, okay. Find the integration, okay, find integration of one upon x plus one, okay, x plus two, ठीक है, x plus two d x, okay. तो थोड़ा सा अब मैं यहाँ पे बात कर लूंगा कि प्रॉपर, प्रॉपर रेशनल फंक्शन और इम्प्रॉपर रेशनल फंक्शन की बात करेंगे, ओके। तो यहाँ पे देखिए, अगर मैं इसको थोड़ा सा आगे लिखने का प्रयास करूं, ठीक है, अब यहाँ से मैं कनेक्ट करते हुए चलूंगा, तो अगर मैं थोड़ा सा इसको लिखने का प्रयास करूं तो one x to the power zero, और ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि ये जो डिनोमिनेटर है हमारे सामने ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, क्योंकि यहाँ पे x की पावर क्या होगी, टू होगी। अगर डिग्री यहाँ पे x की कितनी हो रही है, दो हो रही है, तो that means कि ये क्या होगा कि एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन होगा। क्वाड्रेटिक इक्वेशन होगा तो इसकी डिग्री क्या होगी, टू, और ऊपर डिग्री क्या है, जीरो। अगर ऊपर डिग्री जीरो है और नीचे ज्यादा है, यानी कि न्यूमिनेटर की डिग्री क्या है, कम है और डिनोमिनेटर की डिग्री क्या है, ज़्यादा है, तो इसका मतलब ये कैसा रेशनल फंक्शन है, ये प्रॉपर रेशनल फंक्शन है। कैसा है, प्रॉपर रेशनल फंक्शन है। तो अगर ये प्रॉपर रेशनल फंक्शन है तो मुझे डायरेक्ट इसमें पार्शियल फ्रैक्शंस के रूल को लगा के इंटीग्रेशन करना है, इसको किसी चीज में बदलने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर ये इम्प्रॉपर रेशनल फंक्शन होता तो we need to firstly convert the improper function into the proper rational function. Okay, तो ये हम यहाँ पे ये क्लियर हो गया कि ये कैसा है, प्रॉपर रेशनल फंक्शन है। That means we do not nothing, यहाँ पे कुछ भी मुझे करने की जरूरत नहीं है, हमें सिर्फ क्वेश्चंस को प्रोसीड करना है। तो टाइप्स को मैच कराना है और लिखना है कि x plus one, okay, x plus two. तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल इसको रिमूव करके बाहर ले आएंगे। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा कि one upon x plus one और एक्स प्लस टू। ओके, अब देखिए ये टाइप इसका क्या है, अगर मैं थोड़ा सा कनेक्ट करने का प्रयास करूं तो रेशनल जो फंक्शन है one upon x plus a into one upon x plus b type का है, इसको पार्शियल फ्रैक्शन के फॉर्मेट में हम लिख सकते हैं कैसे, a upon x plus a plus b upon x plus b. That means कि यहाँ से अगर मैं टाइप की बात करूँ तो टाइप नंबर वन हो जाएगा, ठीक है, टाइप नंबर वन यहाँ से हो जाएगा, ठीक है, टाइप वन, टाइप वन की बात करें तो one upon x plus a, okay, और एक्स प्लस बी को मैं स्प्लिट कर रहा करता हूँ कैसे, a upon x plus a, ठीक है, a upon x plus a plus b upon x plus b. Okay, hope clear होगा। अभी मैंने दिखाया कि ये टाइप नंबर वन है, तो टाइप नंबर वन को मैं यहाँ पे क्या करूंगा, अप्लाई करूंगा। टाइप नंबर वन को मैं क्या करूंगा, अप्लाई करूंगा। इस स्टैंडर्ड्स की हेल्प से अगर मैं इसको स्प्लिट करने का प्रयास करूं तो ए अपान क्या हो जाएगा, x plus one, okay, plus b upon क्या हो जाएगा, एक्स प्लस टू। ओके, अब इसको हम सॉल्व करेंगे और ए और बी की वैल्यू को यहाँ से ऑब्टेन करेंगे और इसकी जगह पे a upon x plus one plus b upon x plus two लिखने का प्रयास करेंगे। जैसे ही मैं लिखूंगा तो हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से इसको कन्वर्ट करना है। ओके, तो यहाँ पे क्या लिखूंगा, एक्स प्लस वन, तो एलसीएम ले लेते हैं। राइट साइड का मैं क्या ले रहा हूँ, एलसीएम, that means कि एक्स प्लस वन और एक्स प्लस टू, तो यहाँ से ये हो जाएगा a times x plus two plus b times x plus one. Okay, hope clear होगा। और यहाँ पर भी अगर मैं इसको लिखूं तो one upon x plus one into क्या लिखेंगे, एक्स प्लस टू। ओके, दोनों का डिनोमिनेटर क्या है, सेम है, डिनोमिनेटर सेम है, that means कि both are the cancel to each other. Okay, ऐसा भी कर सकते हैं कि ये एक दूसरे को क्या कर देगा, कैंसिल, that means कि ये एक दूसरे को क्या कर देगा, कैंसिल कर देगा। अगर ये कैंसिल कर देगा तो हमारे पास बचेगा क्या, one equal to a times x plus two plus b times x plus one. Okay, clear है। तो थोड़ा सा इसको आगे मैं आगे बढ़ाऊं तो one equal to a x plus two a plus b x plus b. Okay, तो कांस्टेंट को एक तरफ, वेरिएबल्स को एक साइड अगर मैं सेपरेट करने का प्रयास करूँ, वन इक्वल टू यहाँ पे ए एक्स प्लस क्या लिखेंगे b x plus two a का प्लस क्या लिखेंगे बी, ये हमारा कांस्टेंट टर्म और ये क्या है वेरिएबल वाले टर्म। तो इसको अगर मैं हम एलिमिनेट करने का प्रयास करें तो वन इक्वल टू एक्स को कॉमन ले लेंगे, क्या बचेगा ए प्लस बी प्लस क्या हो जाएगा two a plus b. Okay, coefficients को कंपेयर करेंगे और ए और बी को वैल्यू को फाइंड आउट करने का क्या करेंगे प्रयास करेंगे। Okay, comparing the coefficients, okay, comparing the coefficient of x and constant term and constant term. Okay, हम क्या करेंगे कोफिशिएंट्स को कंपेयर करेंगे। अगर कोफिशिएंट्स को कंपेयर करेंगे तो देखिए यहाँ पे क्या आ जाएगा, तो x की पावर यहाँ पे जीरो है, that means मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ x की पावर जीरो, x की पावर जीरो इंटू क्या लिखेंगे जीरो, और ये पावर क्या है वन है, ये पावर क्या है वन है। अच्छा पावर वन है, that means कि किसी भी नंबर को अगर हम क्या कर देते हैं पावर उसकी जीरो कर देते हैं, ठीक है, तो वन आ जाता है और इसमें जीरो का मल्टीप्लाई करेंगे वन आएगा। That means कि कांस्टेंट की जगह क्या आ जाएगा टू ए प्लस बी की जगह वन आ जाएगा और ए प्लस बी की जगह क्या आ जाएगा जीरो, ए प्लस बी की जगह क्या आ जाएगा जीरो। तो यहाँ से अगर हम लोग देखें तो इस रिलेशनशिप से यहाँ पे ऑब्टेन हो जाएगा a equal to minus b. Okay, a equal to minus b. अगर मैं इसको इक्वेशन नंबर वन डाल दूं, ठीक है, इक्वेशन नंबर वन, तो फ्रॉम इक्वेशन वन अगर मैं देखूं from equation one two a plus b equal to one, तो that means कि यहाँ पे b की जगह a की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ माइनस का b, तो रीराइट करेंगे a की जगह मैं क्या लिखूंगा माइनस का b, ठीक है, प्लस का b equal to one, that means कि minus two b plus b equal to one, that means कि minus b equal to one. Hence from here we can say that b equal to क्या आ जाएगा माइनस का one. Okay, b equal to minus one, b equal to minus one आ गया, बट a equal to क्या है माइनस का b, that means कि a equal to minus times minus one, that means कि plus one, so that we can say that a equal to plus का one and b equal to minus का one. Hence from here we can say that the entire question, entire numerator upon denominator we can convert in the partial fraction format. तो फाइनली अगर मैं इसको लिखूं तो ऐसा लिख सकता हूं कि integration of, okay, rewrite the question, यहाँ पे क्या करेंगे जैसे इसको ऑब्टेन करेंगे रीराइट द क्वेश्चन, क्वेश्चंस को हम क्या करेंगे रीराइट करेंगे। तो क्वेश्चंस को रीराइट करते ही हमें यहाँ पे दिखेगा integration of one upon x plus one into x plus two d x, इसकी जगह पे मैं लिख सकता हूं कि a upon x plus one, okay, plus b upon क्या लिखेंगे एक्स प्लस टू, अभी मैंने लिखा, इसको ऐसा लिख सकते हैं। ए और बी की वैल्यू हमने क्या किया है ऑब्टेन कर लिया है, ए और बी की वैल्यू को हमने क्या किया है ऑब्टेन कर लिया है। ए की वैल्यू कितनी आई है, ए की वैल्यू आई है वन और बी की value minus one, that means कि यहाँ से मैं लिख सकता हूँ कि one upon x plus one. अच्छा, इंटीग्रेशन की प्रॉपर्टी लगा के हम इसको स्प्लिट कर भी अलग अलग कर सकते हैं। बी की वैल्यू क्या है, minus one upon x plus two, फिर यहाँ पे क्या लिखेंगे d x. Okay, hope clear होगा, बिल्कुल बेसिक है, केवल पार्शियल फ्रैक्शंस तक ही थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है कि उसे मुझे स्प्लिट करना है, बाकी इंटीग्रेशन आसान होता है। ओके, तो यहाँ से अगर हम लोग देखें वन अपान क्या हो जाएगा, x plus one, x plus one d x minus one upon x plus two क्या हो जाएगा डी एक्स। ओके, बिल्कुल आसान है। अब देखिए, चाहे तो इसको सब्स्टिट्यूशन मेथड से भी कर सकते हैं और चाहे तो वैसे भी कर सकते हैं। वन अपान एक्स क्या होता है, लॉग एक्स होता है, तो इसका आंसर अगर हम लोग लिखें तो लॉग ऑफ मॉड ऑफ क्या हो जाएगा, x plus one minus log of mod of क्या हो जाएगा, x plus two. Okay, x plus two. अच्छा, यहाँ पे अगर मैं एक सी वन मान लूँ और यहाँ पे क्या मान लूँ, एक कांस्टेंट सी टू, तो फाइनली अगर हम लोग लिखें तो log of x plus one okay mod minus log of mod of x plus two, दोनों कांस्टेंट को मिला के अगर मैं एक कांस्टेंट कर दूं, या एक बार मैं लिख भी दे रहा हूं कि सी वन प्लस क्या लिखेंगे सी टू, और C one plus C two को ऐड करके मैं क्या लिखूंगा, एक कांस्टेंट कर सकता हूं। दैट मीन्स कि from here log of mod of x plus one minus log of mod of x plus two plus का क्या लिखेंगे सी। अच्छा, प्लस का सी लिख देंगे। अच्छा, एक बात ये भी क्लियर है कि जैसे अगर लॉग की प्रॉपर्टी की मैं बात करूं कि log a minus log b को मैं लिख सकता हूं कि log of a by b, log of a by b, ये लॉग की क्या है, बेसिक प्रॉपर्टी है। हालांकि कभी समय मिलेगा तो मैं लॉगरिथम को भी डिस्कस करूंगा, उसके प्रॉपर्टी सब जगह यूज होते रहेंगे। ओके, तो इस स्टैंडर्ड की हेल्प मैंने यहाँ पे ली है कि अगर आप देखिए ये इस बेसिक टूल को मैंने लिया कि log a minus log b को मैं लिख सकता हूँ कि log of a by b, that means कि from here we can say that in this question तो log mod x plus one minus log mod x plus two की जगह मैं लिख सकता हूँ कि log of mod of x plus one upon क्या लिखेंगे, upon x plus two. Okay, जो प्रॉपर्टी अभी मैंने लिखा है उसी प्रॉपर्टी को यहाँ पे मैंने यूज किया है, x plus two, okay plus का c, ये हो जाएगा हमारा आंसर। दैट मीन्स कि फाइनली अगर मैं लिखने का प्रयास करूं, अगर मैं फाइनल आंसर लिखूं तो integration of one upon x plus one okay into x plus two d x, इसका आंसर क्या हो जाएगा, log of mod of x plus one upon x plus two okay plus का सी। ओके, ये हमारा क्या हो जाएगा फाइनल आंसर। अच्छा, यहाँ पे जो सीखना था वो मैं अगर उसका जिक्र मैं करूँ तो वो कुछ ऐसा था, ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। ओके, अच्छा, यहाँ पे जो मैंने डायरेक्ट लिखा है कि one upon x plus one d x, इसकी जगह मैं सब्स्टिट्यूशन मेथड भी यूज़ कर सकता हूँ। क्या कर सकता हूँ, एक्स प्लस वन को मैं टी मान लूँगा तो d x equal to d t हो जाएगा। दैट मीन्स कि one upon t d t तो भी लॉग टी आएगा, और टी को फिर से मैं सब्सटीट्यूट करूंगा एक्स प्लस ए, तो उसको मैंने डायरेक्ट यहाँ पे कर दिया है। वो इतना बड़ा इशू नहीं है, इतने दिन से चल रहा है। इंटीग्रेशन 80% यानी कि इंडेफिनिट इंटीग्रेशन की अगर हम बात करें तो 80% कवर हो गया है। केवल दो टॉपिक इसमें बचे हैं, integration by बाई पार्ट्स और ये कुछ स्पेशल टाइप के इंटीग्रेशन होते हैं अंडरवुड वाले, वो कराना है। तो इनडेफिनिट के केस में बस इतना ही बचा है। ओके, होप ये क्लियर होगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं ये समझ में आया होगा। तो इस तरीके से, अच्छा इसमें जो समझना है वो मैं बता दूं। जैसे आपको अगर लॉजिकली देखें तो मुझे पहले क्या करना रहेगा, मुझे पहले इम्प्रॉपर पार्शियल फ्रैक्शंस को पार्शियल फ्रैक्शन बनाना होगा, प्रॉपर क्या बनाना रहेगा, प्रॉपर। अगर वो प्रॉपर नहीं है तो हम क्या करेंगे, उसके डिनोमिनेटर वाले पॉलिनोमियल से उसको डिवाइड करेंगे, जितने टाइम्स जाएगा that means वो क्या हो जाएगा टी एक्स, that means क्या हो जाएगा टी एक्स, वो हमारा हो जाएगा टी एक्स। उसके बाद जो बचेगा उसको हम आगे लिख देंगे। आगे देखने पे ये ऑब्टेन हो जाएगा कि जो भी आएगा वो किस में रहेगा, proper polynomial, proper rational polynomial होगा, प्रॉपर रेशनल पॉलिनोमियल फंक्शन होगा, जिसको आसानी से हम कर सकते हैं, ठीक है, जिसको आसानी से हम क्या कर सकते हैं, उसमें रिड्यूस करके आगे लेके जा सकते हैं। ओके, तो थोड़ा सा अगर मैं इस टॉपिक पे भी एक सवाल ले लेता हूँ तो आज ये टॉपिक कवर हो जाएगा, कल मैं कुछ क्वेश्चंस को ही करूँगा। तो आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ हम मूव करते हैं। वो क्वेश्चन हमारा किस पे होगा, ये जो इम्प्रॉपर हो जाता है उसको प्रॉपर बना के किस तरीके से करेंगे, तो उस पे ये क्वेश्चन रहेगा, जो कि लास्ट टॉपिक होगा। पाँच मिनट ज़्यादा से ज़्यादा या दस मिनट लगेगा, तो इसको भी कवर कर लेते हैं। अदरवाइज क्या होगा कि बाद में फिर वो पेंडिंग रह जाएगा और कनेक्टिविटी मेंटेन नहीं हो पाती है, ठीक है। तो अभी हम लोगों ने देखा कि प्रॉपर, प्रॉपर रेशनल फंक्शंस है तो उसका इंटीग्रेशन कैसे करते हैं with the help of partial fraction. Partial fraction के रूल नंबर वन को मैंने लगाया तो one upon x plus a into x plus b को मैंने स्प्लिट कर लिया, a upon x plus a plus b upon x plus b. इसमें कन्वर्ट करते ही ए और बी की वैल्यू को ऑब्टेन किया। ऑब्टेन करने के बाद जैसे ही मैंने रखा, हमारा इंटीग्रेशन क्या हो गया, बिल्कुल आसान हो गया, बिल्कुल क्या हो गया, आसान हो गया। और ये जैसे ही आसान हुआ तो हम उसको आसानी से क्या किए, बेसिक रूल्स लगा के सब्स्टिट्यूशन या किसी भी मेथड को लगा के आगे प्रोसीड कर गए। ओके, उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। तो आज के आ, अंतिम क्वेश्चंस की तरफ हम चल रहे हैं कि जो कि इम्प्रॉपर रेशनल फंक्शन है उसको हम क्या बनाएंगे, प्रॉपर रेशनल फंक्शन बनाएंगे, उसके बाद इंटीग्रेट करेंगे। Okay, okay, hope you able to understand till now what I discussed. Okay, तो उसी के आगे अगर हम लोग कंटिन्यू करें नेक्स्ट पेज से, ठीक है, तो अभी ये टॉपिक हमारा रहेगा <clears throat> okay improper, ठीक है, इम्प्रॉपर रेशनल फंक्शन, ठीक है, यानी जो क्वेश्चंस हम लेने जा रहे हैं वो कैसा रहेगा, इम्प्रॉपर रहेगा, इम्प्रॉपर रेशनल फंक्शन रहेगा, तो उसके इंटीग्रेशन को कैसे करेंगे with the help of partial fraction. Okay, write out question.
Find integration of x square plus one, okay, upon x square minus five x plus six into क्या लिखेंगे dx, इंटू क्या लिखेंगे dx, ओके। अब देखिए ये इम्प्रॉपर कैसे है, पहले तो ये चेक करें, ओके। प्रॉपर के लिए क्या कंडीशंस थी, प्रॉपर के लिए ये कंडीशन थी कि जो भी हमारा न्यूमिनेटर है उसकी पावर डिनोमिनेटर के डिग्री, सॉरी उसकी डिग्री जो है, जैसे इसकी हाईएस्ट डिग्री अगर हम न्यूमिनेटर की देखें क्या है एक्स स्क्वायर, दैट मीन्स की टू, और डिनोमिनेटर की डिग्री अगर हम लोग देखें तो हाइयर डिग्री इसकी क्या है टू। एक्स की यहाँ पे कितनी पावर है वन, यहाँ पे कितनी है टू, दैट मीन्स की डिग्री की अगर हम बात करें तो कितना हो जाएगा टू। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि न्यूमिनेटर की डिग्री डिनोमिनेटर और न्यूमिनेटर की क्या है बराबर है, दैट मीन्स कि ये प्रॉपर नहीं है। प्रॉपर होने के लिए क्या हुआ, न्यूमिनेटर की डिग्री कम होनी चाहिए किससे, डिनोमिनेटर के, so that this is the case of improper rational function, so that we need to convert the improper rational function into the proper rational function so that we can proceed with the help of the partial fraction, okay. तो उसके बाद ही हम क्या कर सकते हैं, पार्शियल फ्रैक्शंस को प्रोसीड कर सकते हैं और इंटीग्रेशन यहाँ पे यूज कर सकते हैं, ओके। तो हम क्या करेंगे, पहले इसको कन्वर्ट करेंगे। तो अब लाइन को कनेक्ट करने का मैं प्रयास कर रहा हूँ कि जब भी हमारे सामने आ जाता है improper rational function, okay, improper आ जाता है, यहाँ पे देखिएगा इस लाइन को देखिएगा, if the degree of P x is less than the degree of Q x, यहाँ पे डिग्री बराबर हो गई है, देन ये क्या हो जाएगा, इम्प्रॉपर हो जाएगा। अगर इम्प्रॉपर हो जाएगा तो P x upon Q x को हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, किससे, पी एक्स को क्यू एक्स के डिवाइड करेंगे। तो हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे डिवाइड करेंगे। तो मैं सिंपली एक बार बता दे रहा हूँ कि किस तरीके से लॉन्ग डिवीजन मेथड करते हैं, ठीक है। हालांकि ये छठवीं सातवीं या आठवीं का सिलेबस है, फिर भी मैं क्या करूंगा, अगर इस तरीके का केस आता है तो लॉन्ग डिवीजन मेथड हम अप्लाई करेंगे, ओके। तो मैं यहाँ पे एक बार कर दे रहा हूँ, तो x square plus one, okay, तो यहाँ पे क्या कितना हो जाएगा वन, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा x square minus five x plus six. मैं इतना समझ के चल रहा हूँ कि you are able to understand the long division method, okay. तो इतना अंडरस्टूड है, अदरवाइज अगर रिक्वायरमेंट होगा तो मैं कभी क्लास ले लूंगा अभी टॉपिक से हटके, ओके। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस, यहाँ पे प्लस, यहाँ पे माइनस, तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो क्या हो जाएगा फाइव एक्स, ठीक है, माइनस का फाइव, ओके, ये बचेगा। दैट मीन्स कि अगर मैं इसको लिखने का प्रयास करूं कि x square plus one upon x square minus five x plus six, इसको मैं लिख सकता हूं, इसको मैं लिख सकता हूं वन प्लस, ओके, इसको अगर मैं लिखने का प्रयास करूं one plus five x minus five upon x square minus five x plus six, okay. अच्छा, इसको आप सिंप्लीफाई करेंगे तो भी यही आ जाएगा, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो भी यही आ जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं, जैसे सिंप्लीफाई करेंगे x square minus five x plus five x cancel हो जाएगा, ठीक है, प्लस का सिक्स और माइनस का फाइव, ये कितना आ जाएगा वन आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से देखेंगे तो क्या बचेगा, क्या एक्स स्क्वायर प्लस वन ही बचेगा, ठीक है।
बिल्कुल आसान है, तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं। तो ये हमारा अभी देखिए, अब इसको अगर आप देखेंगे तो पहले ये क्या था, इम्प्रॉपर था। दैट मीन्स कि इसके न्यूमरेटर की डिग्री जो थी वो डिनोमिनेटर के डिग्री के क्या थी, बराबर थी। न्यूमरेटर की डिग्री यहाँ पे बराबर थी किसके, डिनोमिनेटर के डिग्री की। तो जो कैसा हो गया, इम्प्रॉपर हो गया। कैसा था, इम्प्रॉपर, इम्प्रॉपर था। अब ये क्या है, ये हमारा हो गया न्यूमरेटर की डिग्री लेस है किससे, डिनोमिनेटर की डिग्री से। डिनोमिनेटर की डिग्री से अगर लेस है दैट मीन्स कि यहाँ से मैं ये कह सकता हूँ कि ये कैसा है, प्रॉपर है। और प्रॉपर पे ही हम पार्शियल फ्रैक्शन अप्लाई करते हैं। पार्शियल फ्रैक्शन का जो रूल है पार्शियल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने का, वो किसके लिए है, प्रॉपर के लिए है। यहाँ पे देखिए इसकी हायर डिग्री क्या है, वन है, और इसकी हायर डिग्री टू है। दैट मीन्स कि ये अभी प्रॉपर में कन्वर्ट हुआ है। So that the integration of integration of x square plus one upon x square minus five x plus six d x, ये इक्वल हो जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ वन प्लस, ध्यान दीजिएगा, five x minus five upon x square minus five x plus six, okay, फिर क्या लिखेंगे, डी एक्स, ओके। अभी हमारा क्वेश्चन क्या हो गया, रिड्यूस हो गया किसमें, इम्प्रॉपर टू प्रॉपर, और इम्प्रॉपर से प्रॉपर में कन्वर्ट करते ही मुझे याद आना चाहिए कि कौन सा रूल यहाँ पे अप्लाई करना है, ठीक है। आप यहाँ से देख लेते हैं, यहाँ से अगर हम लोग देखें तो ये वाला रूल देखिएगा, कौन सा rule, p x plus q upon x minus a into x minus b, a not equal to b, ये रूल यहाँ पे अप्लाई होगा क्योंकि टू नॉट इक्वल टू क्या है यहाँ पे थ्री, दैट मीन्स कि ये रूल को हम क्या करेंगे, अप्लाई कर लेंगे। तो अगर मैं इसके इंटीग्रेशन को थोड़ा सा स्प्लिट करें, आगे बढ़ें, तो integration of one of d x plus integration of five x minus five upon x square minus five x plus six d x, okay, hope you able to understand, okay. तो बिल्कुल आसान है। अब देखिए यहाँ पे हमारा जो मोटो है, अब हमारा मोटो सिर्फ इन दो इंटीग्रेशंस पे आके रुक गया। अगर इन दो इंटीग्रेशंस को मैं सॉल्व कर लूँ तो हमारा क्वेश्चन क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। अगर मैं थोड़ा सा इसको लिखूं अलग से, अगर मैं इसको लिख दूं आई वन, दैट मीन्स कि इंटीग्रेशन वन, और इसको मैं लिख दूं इंटीग्रेशन टू, दैट मीन्स कि अगर मैं आंसर की बात करूं तो आंसर हमारा हो जाएगा I one plus I two, okay, I one plus I two. But अब यहाँ पे I one और आई टू को मुझे क्या करना रहेगा, कैलकुलेट करना रहेगा। तो मैं क्या करता हूं कि पहले आई टू को कैलकुलेट कर लेता हूं या I one को ही कर लेता हूं, ओके। हियर I one की अगर हम बात करें तो integration of one d x तो क्या हो जाएगा, इसकी हम बात करें तो क्या हो जाएगा, x हो जाएगा, सिर्फ क्या आएगा, x आएगा। इंटीग्रेशन ऑफ वन क्या आ जाएगा, x आ जाएगा। मैं लिख दे रहा हूं x plus c one, okay, बिल्कुल आसान है। ये हमारा हो गया I one. I to की अगर हम बात करें तो आई टू अब हमारा कुछ नहीं है, जो अभी मैंने एग्जाम्पल नंबर वन किया था, दैट मीन्स कि प्रॉपर रेशनल फंक्शन, तो हालांकि रूल यहाँ पे अलग लगेगा तो उसको मैं बता दे रहा हूँ कैसे इंप्लीमेंट करेंगे। Five x minus five upon x minus two और x minus three d x, okay. अब यहाँ पे देखिए इसका जो टाइप है, इसके टाइप की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो अगर मैं लिखने का प्रयास करूँ तो इसका टाइप कैसा है, p x plus q upon X minus a okay into x minus b, ठीक है। अब ये स्प्लिट होता है a upon x minus a plus b upon किसमें, x minus B में स्प्लिट होता है। इस रूल की हेल्प से हम क्या करेंगे, इस रूल की हेल्प से हम इसको आसानी से कर सकते हैं। इस स्टैंडर्ड की हेल्प से हम पार्शियल फ्रैक्शन तक पहुंच सकते हैं। और यहाँ पे मैं लिखूंगा where a not equal to क्या है, b, a not equal to b है। जैसा कि मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ कि टू not equal to three है। That means कि इसके जगह पे अगर मैं पार्शियल फ्रैक्शंस को ही पहले ऑब्टेन कर लूं तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं कि five x minus five upon x minus two, okay, hence, और x minus three इसके जगह पे अगर मैं पार्शियल फ्रैक्शंस के फॉर्मेट में इसको रिड्यूस करूं तो ऐसा लिख सकता हूं कि a अपान, ठीक है, a अपान क्या लिखेंगे, x minus two, a upon क्या लिखेंगे, x minus two plus b upon क्या लिखेंगे, x minus three. अब यहाँ से क्या करेंगे, इसको सिंप्लीफाई करके a और b की वैल्यू को ऑब्टेन करेंगे। तो हमारा ये सिंगल इंटीग्रेशन किसमें, आई टू किसमें कन्वर्ट हो गया, दो अलग अलग इंटीग्रेशन में ब्रेक हो जाएगा। तो अगर मैं इसको थोड़ा सा आगे प्रोसीड करूं, five x minus five upon x minus two x minus three equal to हो जाएगा a times x minus three plus b times क्या हो जाएगा x minus two, और डिनोमिनेटर में एलसीएम की अगर हम बात करें तो x minus two और into x minus three, okay, बिल्कुल सिंपल है। अब देखिए डिनोमिनेटर दोनों का सेम है, that means कि यहाँ से हम क्या कर सकते हैं कि five x minus five equal to a times x minus three plus b times क्या हो जाएगा x minus two. Just a simplification, ठीक है, कुछ भी इसमें नहीं है, इसको सॉल्व करना है और हमें क्या करना है, a और b के वैल्यू को ऑब्टेन करना है। तो क्या हो जाएगा, a x minus three a plus का बी एक्स माइनस का टू बी, ओके, वेरिएबल्स को सेपरेट करेंगे, कांस्टेंट को कांस्टेंट को एक में करेंगे और वेरिएबल्स को एक तरफ एक में करेंगे, ठीक है। Five x minus five equal to, यहाँ पे मैं लिख ले रहा हूँ a x plus b x minus three a minus का टू बी, ओके, क्लियर है। तो यहाँ से अगर मैं लिखूँ तो five x minus five equal to x common ले ले रहे हैं, क्या बचेगा a plus b, minus common ले लिया, क्या बचेगा थ्री ए प्लस का two b, okay, three a plus का टू बी, ओके, क्लियर है। Now comparing the both side, now comparing the both side coefficients, ठीक है, कोफिशिएंट्स को हम क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। अगर यहां से कंपेयर करके मैं देखूं तो जो निकल के आता है x की जगह पे यहाँ पे क्या है फाइव, that means कि फाइव इक्वल टू क्या आ जाएगा a plus B, इसको मैं मान ले रहा हूँ इक्वेशन नंबर वन, ओके, क्या आ गया a plus b equal to five, okay. अगला अगर हम लोग देखें तो minus three a plus two b, इसकी जगह पे क्या लिखेंगे, कांस्टेंट टर्म है, that means कि क्या लिखेंगे माइनस का फाइव, माइनस का फाइव और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, that means कि three a plus two b equal to क्या हो जाएगा फाइव। एक इक्वेशन ये हमारे पास है जिसको मैंने इक्वेशन नंबर टू डाल रखा है, ठीक है। तो मैं ऐसा कर ले रहा हूँ कि इक्वेशन वन में टू से मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ, ठीक है, इक्वेशन वन में टू से मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ, बी को एलिमिनेट कर देंगे तो ए आप पहले आ जाएगा, okay. Multiply Multiply by two in equation one. Okay, तो अगर मैं मल्टीप्लाई करूं तो क्या हो जाएगा, टू ए प्लस का टू बी इक्वल टू कितना हो जाएगा, टेन, इक्वल टू कितना हो जाएगा, टेन। और सेकंड इक्वेशंस को अगर मैं लिखूं यहाँ पे, इक्वेशन नंबर सेकंड अगर मैं लिखूं तो यहाँ से हो जाएगा three A plus two B equal to five. Okay, तो यहाँ से अगर मैं इसको सॉल्व करें, जस्ट सिंपल है, कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन तो आना ही चाहिए, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, माइनस ए, ठीक है, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे फाइव हो जाएगा, तो ए इक्वल टू क्या आ जाएगा, माइनस का फाइव। ओके, यहाँ से हम क्या निकाल लिए, ए इक्वल टू माइनस का फाइव। ओके, अब now from the equation one, अगर मैं इक्वेशन वन की बात करूँ, नाउ फ्रॉम इक्वेशन वन की अगर हम बात करें, इक्वेशन वन, तो इक्वेशन वन हमारा यहाँ पे क्या है कि a plus b equal to five. Okay, तो now from the equation one, ठीक है, from equation one a plus b equal to क्या है, five, a plus b equal to five है। That means कि यहाँ से अगर मैं क्या करूँ, a की वैल्यू को यहाँ पे प्लेस कर दूँ, plus b equal to five, तो b equal to कितना आ जाएगा, टेन। ओके, that means कि a की वैल्यू यहाँ पे आ गई माइनस फाइव और b की वैल्यू कितनी आ गई, टेन। तो अगर मैं अब इस पार्शियल फ्रैक्शंस को लिखने का प्रयास करूँ तो फाइनली अगर हम लोग देखें तो हमने क्या किया था, x square plus one upon x square minus five x plus six को मैंने ब्रेक कर दिया था कि one plus five x minus five, okay यही था, five x minus five upon x minus two upon x minus two, ठीक है, x minus two into x minus three, क्या लिखेंगे, x minus two into x minus three. Okay, और ये सॉल्व करके हमारे पास आया वन प्लस ए अपान क्या लिखा मैंने, एक्स माइनस टू प्लस का बी अपान क्या लिखा था, x minus three. Okay, clear है। तो इसका मतलब फाइनली अगर हम लोग देखें तो integration of x square plus one x square minus five x plus का सिक्स डी एक्स, इसकी जगह पे फाइनली अगर हम लोग देखें तो integration of one plus a upon x minus two, ठीक है, plus b upon x minus three, ऐसे भी कर सकते हैं इंटू डी एक्स। अदरवाइज थोड़ा सा मैं अपनी बातों से हट गया, बातों से हटने का सेंस ये यहाँ पे है कि मैंने यहाँ इसको I one माना था, इसको आई टू माना था, ठीक है, तो ऐसे भी कर सकते हैं। तो अच्छा, यहाँ से मैं इसको आई टू ही मान ले रहा हूँ, ठीक है, ये हमारा क्या है, आई टू है, I one मैंने निकाल रखा है। तो अगर मैं इसको लिखूँ तो हमारा आई टू जो हो जाएगा, आई टू हो जाएगा integration of a upon x minus two, okay, plus b upon x minus three, okay, यहाँ पे क्या लिखेंगे, डी एक्स, क्या लिखेंगे, डी एक्स, ठीक है, ऐसे भी कर सकते हैं। तो ए की वैल्यू जो आई है उसको अगर मैं लिखने का प्रयास करूं तो ए की वैल्यू यहाँ पे क्या आई है हमारे पास, ए की वैल्यू आ गई माइनस फाइव, बी की टेन, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा आई टू इक्वल टू क्या लिखेंगे, minus five upon x minus two d x, okay, और प्लस टेन अपान क्या लिखेंगे, x minus three d x, okay, ten upon three d x लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए मैं दोनों के कांस्टेंट को एक ही कांस्टेंट यूज करूंगा, सी टू यूज करूंगा और फाइनली सी वन और सी टू को ऐड करके एक नया कांस्टेंट ऐड कर दूंगा। Minus five integration of one upon x minus two d x, okay, plus ten को भी बाहर करेंगे, one upon x minus three क्या लिखेंगे डी एक्स, ओके। अगर इसको हम लोग देखें तो ये कुछ और नहीं, minus five log of mod of क्या हो जाएगा एक्स माइनस टू, ठीक है, plus ten times log of mod of x minus three, ठीक है, प्लस का एक कांस्टेंट हमने सी टू ऐड किया, जहां पे दो कांस्टेंट ऑब्टेन होगा, ध्यान दीजिएगा दो कांस्टेंट ऑब्टेन होगा, लेकिन दोनों कांस्टेंट की जगह मैंने क्या किया, एक सिंगल कांस्टेंट यूज कर लिया है, ठीक है, सी टू, ओके, क्योंकि आई टू मैं यहाँ पे मान रखा हूँ तो इसलिए इसको क्या मान लिया हमने, सी टू मान लिया, ओके। तो आई टू को अगर मैं फाइनली लिखूं तो हमारे पास आ गया minus five log mod of x minus two plus ten times, okay, log of mod of x minus three plus का सी टू, प्लस का सी टू, ओके, बिल्कुल आसान है। तो अभी देखिए ये हमारे पास क्या आया, आई टू आया है और हमारा आंसर क्या था, I one plus I two, I one plus I two. तो अगर मैं फाइनल आंसर लिखूं, फाइनल आंसर अगर मैं लिखूं तो आंसर हमारा क्या था, I one plus I two, I one plus I two, answer हमारा ये था। तो I one के केस में क्या आया था, एक्स प्लस सी वन, ठीक है, एक्स प्लस क्या आया था, सी वन, और यहाँ पे आगे अगर हम इसको ऐड करें तो हम ये लिख सकते हैं कि माइनस टाइम्स क्या लिखेंगे, minus times five log mod of x minus two plus ten times log of mod of x minus three plus का सी टू, ओके। सी वन और सी टू को मैं ऐड करके सिर्फ एक कांस्टेंट अगर लिखने का प्रयास करूं तो फाइनल वे में अगर मैं इसको लिखने का प्रयास करूं तो मैं ऐसा कर सकता हूं कि integration of, integration of x square plus one upon x square minus five x plus six plus six d x, इसका आंसर हो जाएगा x minus five log mod of x minus two plus ten log of mod of x minus three plus का एक आर्बिट्री कांस्टेंट फाइनली मैंने क्या ऐड कर दिया, सी, ओके। होप क्लियर होगा, बिल्कुल आसान है, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है, डिफिकल्ट नहीं है, बस थोड़ा सा लेंदी होता है, लेकिन आप जब करेंगे चीज़ों को स्टेप वाइज स्टेप करेंगे तो क्लियर हो जाएगा। ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर, ओके।
बिल्कुल आसान है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, ठीक है, आज के लिए इतना ही रखते हैं, टाइम थोड़ा ज़्यादा हो गया, लेकिन मैंने जो सोचा था उसको मैंने किया कि एक सवाल मैंने प्रॉपर पे लिया, किस तरीके से प्रॉपर वाले को हम लोग इंटीग्रेट करते हैं with the help of partial fraction, और किस तरीके से इम्प्रॉपर को हम पहले किसमें प्रॉपर में चेंज करते हैं। उसके बाद टाइप्स देखते हैं कौन सा टाइप है। अच्छा आप यहाँ पे देखिए, मैंने दो टाइप का यहाँ पे करा दिया है, पहला और दूसरा, तीसरा चौथा पांचवा छठवां बचा है। तो मैं क्या करूँगा, एक कल इसी पे मैं बात करूँगा, आधे या पौने घंटे में इस पे क्वेश्चंस कराऊँगा। जो ये तीसरा चौथा पांचवा छूटा है इसको मैं देखूँगा। उसके बाद एक क्लास शायद लगेगी कि special type of the integration as well as the integration by parts, ठीक है। तो इनडेफिनिट यहाँ पे लेक्चर्स के सिलसिला क्लोज हो जाएगा, उसके बाद हम लोग डेफिनेट स्टार्ट करेंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं ये समझ में आया होगा। बिल्कुल आसान है, बस स्टेप बाय स्टेप आपको चलना है और किस तरीके से स्टेप्स को मैंने बताया है वो आपको क्या करना है, फॉलो करना है, ओके। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। और किसी भी वीडियो के लिंक के डिस्क्रिप्शन को आप देखेंगे, डिस्क्रिप्शन को जैसे ही चेक करेंगे तो उसमें एक लिंक रहता है जिसको आप क्लिक करेंगे तो आपको पीडीएफ फॉर्मेट में ई नोट्स आपको मिल जाएगा, ओके। तो मिलते हैं कल एक नए टॉपिक के साथ, ठीक है, जो कि काफ़ी अच्छा होगा। अच्छा इन द सेंस कि इसी का अगला पार्ट हम करेंगे और कुछ नया नहीं करेंगे, केवल क्वेश्चंस करेंगे। इसके जो रिमेनिंग पोर्शन बचे हुए हैं उसी के क्वेश्चंस को करने का क्या करेंगे, प्रयास करेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। तो मिलते हैं कल एक नए टॉपिक के साथ, एक नए कॉन्सेप्ट के साथ जो इसके रिमेनिंग पार्ट्स हैं। तब तक के लिए bye bye, thank you, good night.